सुप्रीम कोट का आदेश भारतिय जनता पार्टी के मुह पे एक कड़ा तमाचा है भारतिय जनता पार्टी सीबियाई को और एडी को अपने तोता मेना की तरह कि इस्तेमाल करते हुए अर्विन केजरिवाल जी को अंदर रखने के लिए साजिशने रच रही थी बाबा पहले तो निश्ची तुरूप से हमादनी पार्टी के लिए दिल्ली सरकार के लिए हम सब के लिए हम सब के परिवारों के लिए ये बहुत बड़ी राहत की बात है बहुत भावक्षण है कि हमारे भाई हमारे प्रियर नेता हमारे गुरू राजनेतिक गुरू अर्विन के केजरिवाल जी भारती जनता पार्टी के तमाम कुछ अक्रों के बाद बहार आएंगे उनकी तमाम साजिसे रखी की रखी रहे जाएंगी भारती जनता पार्टी वालों की लेकिन साथ साथ बात सिर्फ केजरिवाल जी की जमानत की नहीं है आज माननिय सुप्रीम कोट ने भा साग्थियर जंता पार्टी के मुह पे एक कड़ा तमाचा है कि आप एजंसियों का दुर्पयोग कर रहे हो आपने एजंसियों को अपना केज पेरट बनाके रखा हुआ है बनेरिबल सुप्रीम कोर्ट ने बहुत साफ शब्दों में कहा किसीबियाई केज पेरट की तरह से का कर रही है मानने सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला सिर्फ पार्टी सरकार या विक्ति के लिए हमारे लिए महत्पूर्ड नहीं एकेवल देश के आम आदमी को ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का साफ संदेश है साफ भरोशा है भरोशा है कि आप चिंता मत करो अगर कोई तानाशाही चलाएगा अगर कोई अजिंसियों का दुरुप्यों करेगा तो देश का संविधान उसकी रक्षा के लिए है संदेश साफ है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का कि तानाशाही के खिलाव देश का संविधान हर आम आदमी के लिए रक्षा के लिए है और भारत में अगर किसी की चलेगी ना तानाशाही की चलेगी ना सीबी आई की चलेगी ना इनके तानाशाही कानूनों की चलेगी भारत में अगर किसी की चलेगी तो देश के संविधान की चलेगी ये ऑनरेबल सुप्रीम कोट के फैसले से साफ संदेश है दूसरी बात ऑनरेबल सुप्रीम कोट के जिसने रच रही थी खुद अनरेबल सुप्रीम कोर्ट में ये कहा गया आज कि जिस तरह से सी बी आई ने सी एम साब को अरेश्ट किया उससे ये साफ हो जाता है कि सी बी आई जान बूझ कर केजरिवाल जी को अंदर रखने की मनशा के तहत उनको ग्रफतार कर रही थी ये ब जेल में रखने की मनशा के तहत सी बी आई केजरिवाल जी को अरेश्ट करती है और ये मनशा किस की है कि जिवाल जी ने कुछ गलत तो किया नहीं मनशा है भारतिये जनता पार्टी की भारतिये जनता पार्टी के ये मनशा थी कि अरविंद केजरिवाल जी अंदर रहें जे से उनको अरेश्ट कराया गया बहुत सोची समझी साजिस के तहट सीबियाई ने किसी करप्शन में अरेश्ट नहीं किया बीजेपी की मंशा से अरेश्ट किया है केजरिवाल जी को यह बात हम कह रहे थे आज सुप्रीम कोर्ट में इसको सही ठहराया है कि सीबियाई ने बीज करनी चाहिए इस बात के लिए कि इतना खुले आम वो सीबियाई का दुर्पयोग कर रही थी आज सुप्रीम कोर्ट में एक्सपोज हो गया बुरी तरह से भारती जमता पार्टी थोड़ा उनको माफी मांगनी चाहिए देश से देश के संविधान से बाबा सहाब से माफी म गदमों सर्व छूटने वाले होते हैं तो फिर दूसरी एजिंसी को लगा के उनको अरेश्ट करवा देते हैं ये बात आज एक्सपोज हो गई के जिवाल जी के संबंध में मुकदमे के जो बेल के संबंध में उन्होंने बिया और तीसरी बात हम सब के लिए बहुत संब्धान का कवज ये तीनों अर्विंद के जिवाल जी के साथ है और जब तक लोगों का प्यार अर्विंद के जिवाल जी के साथ है जब तक भगवान रामकी हनुमान जी की किरपा अर्विंद के जिवाल जी के साथ है जब तक देश के संब्धान का रक्षा कवज झाल झाल